अच्छाने कुस्चेन नमबर सतों डिसो तो हिना मिया है 2x plus y is equal to 10 and x is equal to then the value of xy ठीका हाने ही भी का equation आ है equation जा जेके rules regulation sign वे असा इस्तेमाल करें इन प्राबलम के solve कना से ठीका इनने में कोई भी फार्मूला वागरा का भी शेयर यूज नतीं दी सिंप्ली चा करनों आसा के डिसो तो ही जेको x जो value आसा के given ना है सबनी का पेरियां तो वो value हिना equation में ताहां put कए हो हिना equation में put करन सा ताहां के y जो value भी मिली वें दो छोता जेकर आसा के x y मतलब x जो value जो value खपे it means आसा के x जो value जो value भी multiply करना है और x value तो पाणड़ बट आ है बागी रहो चा रहो सिर्फ y जो value y जो value हिना equation में ताहां के x value पुट करन सा मिली वें दो understand 2x आ है ताह 2 तो हमाँ same रखो x जगह दो जो value रखो जिको आ है 2 plus y is equal to 10 बहुत के बहुत सा multiply करना हो जवाब जी जो चार plus y is equal to 10 y जो value खपे ताह 4 के पाणड़ बराबर जी बेपास से shift कंदा से 4 जो आओ वो positive नेगेटिव थी हैं दो y जो value जो value जो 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 6 ठीक है तो इत्ते तकड़ में ना है करना option number d जो का वो correct थी हैं दो सवाल डिसो तो सवाल असांग अचा पूचे तो सवाल यो पूचे तो तो x y जो value चाहती हैं दो it means x ने y जो values जेके इन वो बयाने multiply थी ना x y असांवाट जेको x value आओ वो 2y जेको असांवाट पे रहें गिविन हुए हो y जे value असांग मिलेओ 6 तो 2 के 6 सा multiply कना से तो जवाब मिलेओ 12 option number a जो का वो correct थी है उनका पूचे तो question number 8 आए find the value of a if the ratios 3a plus 4 2a plus 5 हाने he complete इगड़ रेशो वा ठीका ही complete इगड़ रेशो वा and 3 ratio 4 are equal ठीका तो आने करें करें चाहती ही दुआ तो असांवाट equation में ratio जाप्राबलम्स भी achieve दाएं ठीका जो तो तो आवाग मां पेरेंगाल कई तो जहें भी किसम जा questions equations are related दाएं उए सबह यसी पढ़नदा से तो ratios are related question भी achieve दाएं equation में तो आने इनके की हैं से solve कंदा से उनना लाज सब नहीं का पेराथ हो और ओ concept डिसीवट हो concept यह आए तो असां रेशो के fraction में भी convert करे सकाना हैं जे डिसो 4 to 5 ही एक ratio आए जड़े असाने के fraction में convert कंदा से तो वो 3 तो 4 अपान 5 जे करे 4 to 5 लिखे ला या 4 अपान 5 लिखे ला बिनी जो मतलब सागिवा यह बई पाना में बराबर आएं फरक सिर्फ एतर वा तही रेशो जी सूरत में लिखे ला एंही जे को आए fraction जी सूरत में लिखे ला है जे करें आए असान वाट 9 to 7 रेशो के पढ़ण जो तरीक हो यह आ है 9 रेशो 7 पढ़ओ या 9 to 7 पढ़ओ यह न के पढ़ण जो तरीक हो आ हाने जे करें इन रेशो के fraction में convert करण वा है तो असान जमादा से 9 अपान 7 जे का पेरी टर्मा वाती है नियोमिरेटर जे का बाद वारी टर्मा वाती हैं दी डेनोमिनेटर जे करें x to 4 आ है तो वो ती हैं दो x अपान 4 जे नाई न चीविए x अपान 4 तो असा रेशो के fraction में या fraction के ratio में convert करें सगना है ठीका हाने जे तो find the value of a if the ratios यह बारेशो जेके आए यह बही पान में चाह हैं हाने इनना मासा के ए जो value बुदा हैं हाने दिसो जे करें लेके ला 3a पिलस 4 या पेरी टर्मा ठीका हैं आए 2a पिलस 5 या बी टर्मा वरी लेके ला 4 तो 3 हने सबनी का पेरिया माँ चाह कई वाथ ही पेरियों रिशो असावट यह असावट ब्यव रिशो यह बढाई रिशो पान में बराबर हैं हाने पान चाह कहना से इननके असा फिर्रेक्शन जी सूरत में लिखना से या है पेरी टर्म इनके नोमीरेटर काई है ऐन 2a पिलस 5 जेका हुआ बीन टर्मा उनके डिनॉमिनेटर कायो हुआ है इस एक्वैल टो एफ और टो थिरी के विया सां हिक का फिरेक्शन जी सूरत में लिखन दा से हने तिरी सो तांजी का एक्वेशन ठाई ठाई ठीका है और इनके तवा एक्वेशन जे कानून मुताबक हल कायो हुआ अमेठिक आई से मल्टिप्लाइ थी है झान इते माठिक्वेशन ठाई दो तो टरी तरी ठीका झान अधे थे नहीं पॉर्टिप्लाइ थी होगा हल टो यह इस ऑल लिन्ईएर्टिक्वेशन जे बैसिक में पढ़ी चुका ही तांग यहाँ थी हम एक्वेशन theo के तरीक यहै एट एए जड़ें फोर फाइव सा मल्टिपलाए थी दो जवाब ही दो ट्वेंटी और इनमा असांखे ए जो वेल्यू मालूम करणवा ता जिके लाइक टमस इन उए हिकपा से कई हो मतलब दो नाइन ए पईवा ही ते जेकर एट एक एक सां बराबर जे बेपा से शिफ्ट कंदा से तो वो ते यह दो नेगेटिव ट्वेंटी के साग्यों रखो आई जड़ें बराबर जे बेपा से लिए हो तो वो भी ती वें दो नेगेटिव नाइन ए माँ जेकर एट ए माइनस कंदा से बागी हिते सिर्फ बची ए वी अमाँ जेकर ने बारहां कट कंदा से तो जवाब मिले हो अठ तो इनने साब साथ जो आप्शन नमबर सी जो का वो करेक्ट आ है चो तो जड़ें साथ इने रेशो में यह इने एक्वेशन में एजी जगह ते एट पुट करे डिसू था प्या तो बई रेशो सपाण में बराबर थी वें था जिसू कियां यह तिरी ए या एज जगह ते तमाँ अठ रखो वरी या पिलस फोर वरी ब्यो रेशो आसाँ वाट टू ए एज जगह तमाँ अठ रखो वरी पिलस आए फाइव यह चाजे बराबर आए फोर अपान थिरी जे ठीक अठ ये ट्रेसा मल्टिपलाएगो चोवी चोवी में तवाँ चार जोड़ कएओ यह तिरी वें दो अठावी बहु के एटसा मल्टिपलाएगो सोरा सोरा में पंज जोड़ कएओ यह थी वें एकवी फोर अपान थिरी आए सत्त जोड़ अठावी दिवें दो चार दफा एकी वी दिवें दो ट्रे दफा तो फोर अपान थिरी फोर अपान थिरी बही रेशोस जेके नुए बही पान में बराबर थी व्या ता रेशोस ना रिलेटेड कुश्चन भी equation में अच्छी सेकिन था उननके किया solve करे सकजे तो वो सरी हो concept माहिना इकड़े सवाल में समझाए चरिवाए उननका पोई असी question number 9 हलकंदा से जे को पिन ratio से related आ है उनना में भी equation involved आ है ठीक और इते जे तो what number must be added to each term of ratio 5 to 27 to make it equal to 1 to 3 अच्छी तो तो ही ratio जो को आए 5 to 27 and 1 to 3 ये भी जे किन पान में बराबर आ है ठीका 5 upon 27 and 1 upon 3 अच्छी ये बराबर ना है च्छी तो तो ही जो को first ratio आ है इनने जी हर एक term में पान केड़ो number 8 कई हूं तो उननका पोई ये भी बराबर थी ता फिलाल ये बराबर ना है पुच्छे तो ही जे को ratio आ है इननजी हर एक term में पंजमे आए सतावी में वो केड़ो साग्यो number 8 कई हूं उननका पोई ये भी ratio उस पान में बराबर ती बिन दा असा के जड़ें भी कोई भी number find करनों हों दुआ जे वेल्यू अनन हों दुआ है ता उनना लाए सा x, y, z कोई भी variable जे को आए वो लिखना आए ता हाने ता वाई ये कई हो suppose वो number आ है x वो number x मा पंजमें भी जोड़ किया तो आए वो number x मा सतावी में भी जोड़ किया तो हाने ये भाई ratio जे किन पाण में बराबर थी व्या 5 अपान 27 1 अपान 3 ये पाण में एक्वेल थी वें दा जे करें असा साग्यो नंबर हिन भी नी numbers ये add काना से ठीका अन ही ते equation ठाई भाई सागी तरीके साँ पाई cross multiplication थी ये जो को 3 पाई हुआ है 5 सा multiply थी जवाब अची है तो 15 x सा multiply थी जवाब अची है तो 3 x ऐवन जड़े है सतावी प्लस x सा multiply थी जवाब साग्यो सतावी प्लस x ने दो like terms जेकिन हुए एक side कायो 3 x x के जेकरें बराबर जेन पासे खणी दासे तो x माइनस 27 15 भी जगा हो नेगेटिव थी हैं दो 3 x माइनस 2 x तो बागी बचो 3 x माइनस x तो बागी बचो 2 x जेकरें सतावी माँ पंदरां कट कंदासे तो बागी बचो 12 बच जेको आयते मल्टीपल आयते तो बराबर जेपास देवें दो बच जेकरें दो बच जो को बारां देवें दो 6 दफात इनने जो right answer जेको थी तो 6 थी तो ठीका है अच्छाने के तवा MCQs method सां भी हल करे सगो प्या वो की हैं तो for example तवा के मना गाल समझे न थी चेट इनने जो को method एक्जेक्ट method केड़ो आ है तो MCQs method सां भी ने के solve करे सगो था जेके भी तांग option दिनर लाइन उननमा हरे का option के चेक करे भी ने के solve करे सगो था for example लिसो 7 वी तो 25 तो 27 आ है ठीका and 1 तो 3 आ हैने चाहे तो जोको पान चार्ण जोड करें तो पेर只 करें तो तो जोड करें पंच की में जोड कांदा सगो 27- 37 तो आफ मिं जोड कांदा सगो नहीं तो मना option ना नमर ए सड़े में रंबा सांग ठीका अनग हम जोड जोड करें ऑन जोड करें पर नहीं तो मन आप्शन नंबर बीब यसां जो नतो दीजागे एंसी में आए सिक्स तर पंज में तमाची जोड़ कयो तर तीन तो यारां सतावी में ता जोड़ कियो थी यो ट्रेटरी और फिलाल यो बराबर नतो लगे पर वैसे बराबर आहे चो तर जेकरें यारां जो ट तर जिक्तरी य्टेश निरम कोसिन तीन नतो ट्रेटरी थे धर ट्रे दफा तर फाफ ए नटो थी ए है और कुस्ट्टिशन तुर्म इसां र१ांगल परिमीट्र कीरीट्वाइएं हं इसां थे त्वाड़ या स्धूब बीड़ क्वाइश की सिए आं थे हैं देञरां बीदों है 6, सेंटिमीटर 15 सेंटिमीटर 15 कि आनों 11 विट्ट सोरां है तो लेंद्ट के तीरी दी वेंदी और भी ट्रे मीटर जे का आए वदी का है या संग फिलाल डेटा गिविन आए इफ इट्स एरिया इज टेन स्कॉार मीटर फाइंड दा पैरी मीटर असा की एरिया भी गिविन आए एरिया के तुरो आए 10 स्कॉार मीटर आए फाइंड चा करना फाइंड असा के पैरा मीटर जो का हुआ हो फाइंड करना है लेंद्ट जे का है वदी का है ट्रे मीटर वदी का है कैसा विर्थ का है ठीक अड़िस वही करेक्टेंगल आए एकस प्लस तिरी चोटे टीमाता गाल समझे या है जे तृए विर्थ हुंदी ट्रे मीटर लेंद्ट हुना का वदी को हुँदी इट मींस ट्रे मीटर असा वन में प्लस कानदा से जे करें हैं साँ length के suppose कई वा है width के suppose कई वा है x साँ ता length थी वें दी x plus 3 एरिया जो साँ वाट फार्मूला आए l into w यानि के length into width ठीका और चोथा सबनी का पेरिया area जो को formula है area बराबर आए length into width area जो जो को value given आए वो ताँ put कई हो 10 बराबर length length के असा जे को suppose कई वा है वो x plus 3 है वो multiply थी तो कैसा width था width के 3 है x 10 is equal to x के multiply के वो x square plus 3x हानि हित्य असा जे का quadratic equation ठाई वही 10 के जो को आए बराबर जो बेपास एखनी वें दा 0 is equal to x square plus 3x minus 10 ठीका हाने ही जे का quadratic equation ठाई है इना quadratic equation जरीए तवा के x जा values मालूम करना है ठीका हाने quadratic equation के हल करन पान सिक्यों आए उनना के हल करन का पोई x जा तवा के values मिला ना बह एकड़ो मिल दो minus 5 एह भी ओ x value मिल दो 2 length जे का हाए वह करें नेगेटिव नतीती से कि इनना जे करें जे को negative value आए उनना के तवा neglect का है जे को positive value आए उननी के तवा करना हो ठीका तो x value असा के तरो मिले हो 2 मिले हो इट मीन्स जे का width आए वह के तरी आए width बराबर आए 2 मीटर जे करें वेट टू मीटर आए तो length के तरी थी थी लेंदी 5 मीटर छो तो length जे का है वह ट्रे मीटर वदी का है पर असा के जो कोईना question में find करना वो चाहा find करना है perimeter find करना और perimeter चाहा हूंद वा कोई भी closed figure आए उनना जी जेका boundary हों दिया surrounding में उनना क्यासी perimeter जोना है ठीक है जी फिगर डिसो आए उनना boundary जेको भी surface आए उनना क्यासी area जोना है ठीक rectangle जो perimeter find करना जो formula आए ता perimeter बराबरा length पिलस width length पिलस width जैरे आसाने के simplify का है हो था formula सावट ही बचे तो perimeter बराबरा 2 into length पिलस width मतलब length आए width के जोड करे उनना जो double करे हो ता हमां के rectangle जो perimeter मिली वें दो ता length के तिरिया है पंज आए width के तिरिया है बर ता पंज आए बर तवा पे ना जोड करे हो पोना कहां पोना जो double करे हो ता तवा जवाब मिले हो 14 meter जो को सान जो right answer थी तो thank you